और लेकिन इन्हीं गरीब और इन्हीं दलितों और इन्हीं पिछड़ों के झुग्गी वालों के मकान केजरीवाल की सरकार तोड़वा रही है। दिल्ली में बैठी केजरीवाल सरकार, केंद्र में बैठी भाजपा सरकार, दोनों मिलकर दिल्ली को नाश करने के तोले हुए, खासकर वो लोग जो उत्तर प्रदेश, बिहार, तमाम राज्यों से आगे बसे हुए आके इधर। बहुजन समाज पार्टी का जो उदय हुआ है वो कमज़ोर वर्ग और कमज़ोर वर्ग के कॉलोनियों से ही हुआ है। तो हम गए नहीं, हम रहते हैं वहाँ पर, हम जीते हैं, हमारे लोगों को हम लोग समझाते हैं।
दिल्ली प्रदेश के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस बात का दावा ठोकते हैं कि उनके माध्यम से किए गए पूरे प्रदेश में जो काम है उसका डंका पूरे भारत में नहीं तो विश्व में बजता है। स्कूलों का हाल या फिर स्वास्थ्य केंद्र, तमाम चीजें अव्वल दर्जे की हो चुकी है। आखिर ये बात में कितनी क्या कुछ सच्चाई है, ये जानना अब समय की मांग हो चुकी है। भले ही अरविंद के केजरीवाल सलाखों के पीछे क्यों ना हो, लेकिन दिल्ली में तो आम आदमी पार्टी की सरकार चल रही है और आने वाले विधानसभा के चुनाव 2025 में होने वाले हैं और जब भी चुनाव नजदीक आता है तो सवाल पूछना लाजमी हो जाता है। तमाम चीजों को लेकर चर्चा और बातचीत हम करने वाले हैं और हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के दिल्ली प्रदेश के प्रभारी Sudesh Arya जी है। बहुजन समाज पार्टी जिस तरीके से एस सी एस टी आरक्षण के वर्गीकरण के मसले को लेकर सुपर एक्टिव मोड में नजर आ रही है, लगातार विरोधाभास है, लेकिन जमीन पर जो कुछ समस्याएं हैं उसको लेकर भी कहीं ना कहीं अब लोगों के बीच में जाना ये लगातार शुरू है, जारी है और उन्हीं मसले को लेकर आज खास तौर पर हम बात करने वाले हैं। आज जहां तक के सर से मैंने एक शुरुआत में बात की कि उन्होंने कहा कि आज दिल्ली प्रदेश की जो प्रदेश कमेटी है वो दिल्ली के उन तमाम झुग्गी झोपड़ियों में गई थी, लेकिन उनकी खास जो समस्या थी वो समस्या क्या है वो आपके साथ साझा करेंगे। क्या मसला हुआ था सर और बसपा आखिर क्यों झुग्गी झोपड़ियों में गई और क्यों उनके बीच में जाना ये आवश्यक आपको लगा?
पराग भाई, पहले चैनल को आपको धन्यवाद करते हैं, जय भीम करते हैं व्यूअर्स को। बहुजन समाज पार्टी का जो उदय हुआ है वो कमज़ोर वर्ग और कमज़ोर वर्ग के कॉलोनियों से ही हुआ है। तो हम गए नहीं, हम रहते हैं वहाँ पर, हम जीते हैं, हमारे लोगों को हम लोग समझाते हैं कि जहाँ हमारे लोग झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं, कच्ची कॉलोनी में रहते हैं, जेजे कॉलोनी में रहते हैं, अनऑथराइज जो कॉलोनियाँ हैं और बड़ी मुश्किल हालातों में हमारे लोग रहते हैं। पर जो वर्तमान सरकारें हैं, जो पीछे की सरकारें थी कांग्रेस भाजपा की, इन लोगों ने इन लोगों की दशा जानवर से बदतर कर दी। हम लोग पहली बार नहीं गए, हम हमारी रोज डेली की मीटिंगें इनके साथ होती हैं। इनको हम लोग कैडर के द्वारा सम, समाज में चेतना जगाने के लिए जाते हैं, बाबा साहब कांशीराम साहब के मिशन मूवमेंट को बताने जाते हैं, इनके अधिकारों के प्रति इनको जगाने के लिए हम लोग जाते हैं। और जो सरकारें वर्तमान में है, खासकर केजरीवाल जो भ्रष्टाचारी केजरीवाल जो जेल के अंदर बैठे हुए हैं, इनकी नीयत के बारे में बताते हैं। क्योंकि ये सारे के सारे जितने भाजपा है, कांग्रेस है, आम आदमी पार्टी है, ये सारी सारी एक विचारधारा के लोग हैं। इनकी एक ही विचारधारा है कि इस देश में मनुवाद कैसे ऊपर रहे, इस देश में कैसे अपर व्यवस्था ऊपर रहे और जो गुलाम व्यवस्था नीचे कैसे रहे, ये इनकी सोच में है। तो केजरीवाल तो गांधी जी का दादा निकला। दूसरा, क्योंकि ये तो जैसे गांधी जी मीठा मीठा बोलते थे और सबसे ज़्यादा अहित करने वाले दलितों का और अति पिछड़ों का गांधी जी हैं।
कैसे कैसे?
अगर ये गांधी जी बाबा साहब अंबेडकर को पूना पैक्ट के द्वारा नहीं हराते,
अरविंद केजरीवाल तो अनुयायी अपने आप को बाबा साहब का बताते हैं,
ऐसे तो गांधी ने भी कहा था कि जो हरिजन समाज, हरिजन शब्द यूज किया था कि जो अछूत लोग हैं, मैं मैं उनका तो वो मेरे मतलब देवता हैं या वो हमारे बहुत शुभचिंतक हूँ मैं उनका। ये तो गांधी ने भी कहा था कि मैं तो वाल्मीकि बस्तियों में जाकर वहाँ पे जाकर अनशन करता हूँ या उनके पास जाकर उनके बैठता हूँ या उनके मंदिरों में जाकर बैठता हूँ। तो ये तमाम चालें जो गांधी कर रहा था, वही काम अब अरविंद केजरीवाल गांधी करता है दिल्ली में। आज वो जेल में है भ्रष्टाचार के खिलाफ और भ्रष्टाचार का आरोप गलत कैसे है?
उनको गलत आरोप लगाया गया है।
आरोप आरोप है। अगर कोर्ट ने ये साबित कर दिया, एविडेंस उसके पास पूरे हैं और इसीलिए जेल में है, बार बार जेल से बेल मिलने का फिर अंदर हो जाता है, तो उसका पुख्ता सबूत है भ्रष्टाचार के। मेरे कहने का मतलब ये है कि जो आप लोगों ने कहा कि दिल्ली में हम लोग जा रहे हैं झुग्गियों में, हम लगातार हमारी कैडर जो मीटिंग, हमारी लोगों को जगाने की प्रक्रिया बहुजन समाज पार्टी के अपने लोगों के बीच में होती है, जहाँ लोग झुग्गी झुग्गी झोपड़ी और कैंप में रहते हैं। आप लोगों ने देखा होगा जहाँ सरकारों का हमेशा दावा रहा कि हम बहुजन हम लोगों को मकान देंगे, बीजेपी का नारा रहा कि जहाँ झोपड़ी वहीं मकान, और केजरीवाल कहता है कि मेरा घर आ, मैं दूंगा घर, मैं मुख्यमंत्री आवास मेरा घर, और लेकिन इन्हीं गरीब और इन्हीं दलितों और इन्हीं पिछड़ों के झुग्गी वालों के मकान केजरीवाल की सरकार तोड़वा रही है। दिल्ली में बैठी केजरीवाल सरकार, केंद्र में बैठी भाजपा सरकार, दोनों मिलकर दिल्ली को नाश करने के तोले हुए, खासकर वो लोग जो उत्तर प्रदेश, बिहार, तमाम राज्यों से आगे बसे हुए आके इधर बेचारे मजबूरी में।
ये ये कौन, ये दिल्ली का कौन सा इलाका है जहां पर ये तमाम चीजें हो रही है?
दिल्ली का ऐसा कौन सा इलाका नहीं है जहां इन गरीब लोगों की आशियाने छोटे छोटे से नहीं है, और उन आशियानों पर भी सरकारों की नज़र है, इन पूंजीपतियों की नज़र है, इनको कैसे उजाड़ा जाए। मैं आज की बात कर रहा हूँ आपसे कि लगातार मैं वैसे झुग्गियों में जाता हूँ, देखता हूँ कि हमारे लोग दस बाई दस के, पाँच बाई दस की खोली में रहते हैं। अगर आप देखोगे उनमें सीधे पैर नहीं होते हैं, जिन कमरों में उनके सीधे पैर नहीं होते वहाँ वो लोग रहते हैं। इधर नाली गंदगी बह रही है, इधर टट्टी बह रही है, उधर गंदा पानी आ रहा है और इधर रहने की जगह नहीं है। ऐसी मुश्किल हालात में हमारे लोग, सामने ट्रेन चल रही है, उधर नाला है, ऐसे जगह जो लोग रह रहे हैं उनको भी ये सरकार उजाड़ने का काम कर रही है। तो मेरे कहने का मतलब आप लोग कह रहे हैं कि दिल्ली में कैसे आप लोग जाते हो नहीं जाते हो, हम लोग लगातार जा रहे हैं। आज दिल्ली में घटना हमने देखी, हमारे लोगों ने हमें गुहार लगाई कि जब देखा केजरीवाल ने उनका नाश कर दिया, उनके घर उजाड़ने के लिए तैयार हो गया कोर्ट के द्वारा, दिल्ली सरकार कोर्ट के द्वारा उनके घर उजाड़ने की तैयार हो गई, बीजेपी केंद्र सरकार भी उसी तरह रवैया अपना रखा है, और उन्होंने हाई कोर्ट और अपने कोर्ट के द्वारा एक नोटिस दे दिया दिल्ली के एक क्षेत्र में कि इनके सारे के सारे मकान तोड़ दिए जाए।
कितने मकान होंगे सर तकरीबन?
लगभग लगभग मेरे ख्याल से हम जो वहाँ गए वहाँ दो डेरे हमारे को बताए गए, एक चमेली का डेरा, एक रामदेव का डेरा।
क्या होता है ये डेरा मतलब किसी?
डेरा मतलब जो जहाँ पे गांव गली से बाहर से लोग आके बस गए अपने कमाने खाने के लिए, तो पहाड़ों पे, पत्थरों पे कहीं आकर जहाँ आसियाना मिला वहाँ छतरी वतरी टांग के रहने लगे। तो वहाँ वो आज से नहीं रहे, चालीस पैंतालीस पचास साल से लोग रह रहे हैं, छोटे छोटे मकान बना लिए, उसमें रह लिए,
तो उसके अभी 40 सालों से भी उनके घर पक्के नहीं बन पाए हैं और उनको सर्टिफिकेट थमाया गया है।
पक्के मकान उन्होंने बना लिए बेचारे जैसे तैसे जैसे तैसे मजदूरी महीना मेहनत करके दस बाई दस के, पचास बाई पचास के मकान बना लिए। सरकारों ने वहाँ पर रोड, पानी, बिजली व्यवस्था भी दे दी। सरकारों ने वहाँ पर अपना वोट का बैंक भी इकट्ठा कर लिया और फ्री पानी फ्री बिजली दिखाकर। लेकिन आज जब उनको सही से रिहाइश चाहिए, पक्के मालिकाना हक चाहिए, उस दौरान सरकार पीछे हट गई। आज उन पर कोर्ट के द्वारा सम्मन आ गया कि आपके सारे के सारे लगभग लगभग ढाई तीन चार सौ मकान तोड़े जाएंगे।
कितने परिवार अगर
परिवार और सब मिला के वहाँ पर बताए दस बारह हजार लोगों के घर उजाड़ दिए जाएंगे, उजाड़ दिए जाएंगे।
बारह हजार लोगों के घर उजाड़े।
तो वो कोर्ट का नोटिस है, डरे हुए लोग हैं, वहाँ की महिलाएं, वहाँ की बच्चियाँ कह रही,
अब जब गए तो नोटिस कब मिला?
नोटिस तो वो करे अभी दो चार दिन पहले दिया और कल का बोल दिया कि कल मकान तोड़ने के लिए आएंगे। तो जब वहाँ गए हम लोग तो बच्चियाँ कह रही सर मैं हम लोग स्कूल नहीं जा पा रहे, हम कॉलेज नहीं जा पा रहे, नौजवान कह रहे हम काम धंधे पे नहीं जा पा रहे हैं, महिलाएं कह रही हम अपने काम धंधे पे नहीं जा पा रहे हैं। हम
तो सरकार ने तो उनका इंतजाम कर दिया होगा अभी कहीं ना नई जगहों पर।
सरकार ने कर दिया होता तो क्यों परेशान होते? अगर सरकार ने कर दिया होता तो क्यों हम हमारे बहुजन समाज पार्टी अपने घर को आवाज़ लगाते? वो हमने जाकर उनकी बात सुनी इत्मीनान से, उनके सारे डॉक्यूमेंट्स देखे, सारे उनके पुराने पुराने डॉक्यूमेंट्स देखे जो पचासों पचासों साल से वहाँ रह रहे हैं। तो इसका मतलब वो वहाँ के बसिंदे हैं। भाई बाबा साहब ने कहा कि जो गरीब लोग कहाँ रहेंगे, आप शहरों की तरफ जाओ, तो बाबा साहब की बात लोगों ने मानी। कांशीराम साहब ने क्या कहा कि जो ज़मीन सरकारी है वो ज़मीन हमारी है, जो सरकार सरकारी ज़मीन इस देश की लोकतंत्र की ज़मीन है। और लोकतंत्र में कौन रहते हैं? जो वोट डालने वाले लोग, जो कमज़ोर गरीब लोग हैं, उनके वोट के द्वारा सरकार बनती है, सरकार उनकी है, वोट के द्वारा सरकार बनती है। और जिनकी सरकार बनाई है, जिन्होंने सरकार बनाई उन्हीं को उजाड़ा जा रहा है। तो कांशीराम साहब ने कहा जो ज़मीन सरकारी है वो ज़मीन हमारी है, उसके तहत वो लोग बेचारे वहाँ पे अपना खाना बदोश का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आज हम लोग गए और सरकार से भी हमने गुहार लगाई कि तुरंत इनका या तो रहने के पहले इंतजाम करा जाए इसके हिसाब से, और इनकी जो समस्याएं हैं उनको दूर किया जाए। और इनको अगर उजाड़ना ही था तो पहले इनके लिए कोई ना कोई प्लान लेके आते। कोर्ट के माध्यम से आप पीछे छुप के आकर इस तरह का कृत्य करना, ये साफ साफ दिखाई देता है कि कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, भाजपा, ये तीनों पार्टियां,
कौन कौन से तबके के लोग वहां पर रहते होंगे?
इसमें ज़्यादातर हम जब मिले तो ज़्यादा नाइन्टी परसेंट वहाँ दलित लोग, समाज लोग थे। और दलित में भी जो राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश और इन राज्यों से आए हुए लोग थे। वो कहते हम क्या करते हैं कि हाँ आते थे, जब आए थे चालीस साल पहले पत्थर तोड़ते थे, कि अरावली की पहाड़ियाँ हैं वो,
क्या क्या काम करते होंगे वो सभी लोग?
वो ज़्यादातर मजदूरी काम करते हैं, सारे नाइन्टी परसेंट वहाँ पे मजदूरी काम करते हैं, झाड़ी काम करते हैं, फैक्ट्री में जाके हाथ पैर के लिए काले करने काम करते हैं, महिलाएं उनके घरों में बर्तन मांजने काम करती हैं, छोटे छोटे बच्चे स्कूल जाने के लिए कहते हैं हमने स्कूल नहीं जा पा रहे हैं।
आप जब वहां पर गए क्या महसूस किया आपने और आपको क्यों लगा कि इनकी जो न्यायिक लड़ाई है वो लड़ना बहुत आवश्यक है?
पराग भाई, हम लोग खुद इस बात से गुजर के आए हैं। हम लोग खुद इस चीज़ में इन्वॉल्व रहते हैं। हमारे गांव, गली, हमारे रिश्तेदार आज उससे ज़्यादा बदतर स्थिति में कई जगह हैं, तो हम लोग फील करते हैं, हम लोग खुद वहाँ से बिलोंग करते हैं, तो उनकी समस्या हमें अपनी समस्या लगती है। हम भी कोई अलग नहीं, हम उन्हीं में से एक हैं, बस हम थोड़े जागरूक हो गए हैं, बाबा साहब के अम्बेडकरवादी विचारधारा से लैस हो गए हैं। बाकी हमें उनको समझाना है, आगे तैयार करना है। लेकिन जब वो हमसे मिले तो उनको ऐसा लगा कोई मसीहा आ गया। हमने उनको आश्वासन दिया कि हम सरकार नहीं है, दिल्ली में आप लोगों ने जिनकी सरकार बनवाई वही आप पे बुलडोजर चला रहे हैं, और साथ में जिन लोगों ने आपको यहाँ रहने के लिए पहले दिया, आज वही उजाड़ने के लिए सबसे आगे आ रहे हैं। लेकिन बहुजन समाज पार्टी ना आपका यहाँ विधायक आपने बनाने दिया, ना आपने सांसद बनाने दिया, ना यहाँ पार्षद बनाने दिया, उसके बावजूद भी आप लोगों के लिए छाती चौड़ करके बहुजन समाज पार्टी दिल्ली प्रदेश खड़ा हुआ है। माननीय बहन जी के दिशा निर्देशानुसार गरीब की मदद करने के लिए हम लोग खड़े हुए हैं। तो लोगों का हौसला बुलंद हो गया। वहाँ पर लोग कहने लगे हम भी आपको बहुजन समाज पार्टी को आगे से पसंद करेंगे। महिलाएं कहने लगी कि हम आगे आगे जो अभी तक हम सत्तर साल से हमारे पूर्वज, हमारे बच्चे और हम लोग गलती करते आए, आगे गलती नहीं करेंगे। हमने देख लिया आप लोग एक बुलावे पे आ गए, जबकि अभी ना चुनाव है, ना वोट पड़ रहा, ना हमने आपको विधायक जिताया, ना सांसद जिताया, ना आपको वोट दिया, फिर भी आप हमारे लिए आ गए। तो इसका मतलब बहुजन समाज पार्टी है जो इस देश में बाबा साहब और इस देश में गरीबों की बात कर रही है। हमारे घर के लोगों के झोपड़े उजाड़े जा रहे हैं, हमारे हम लोगों को बेघर किया जा रहा है, उन सभी के एक साथ कौन खड़ा हुआ है वो लोग समझते हैं, वो समझ चुके हैं। तो दिल्ली में चाहे झुग्गी कॉलोनी हो, चाहे जे जे कॉलोनी हो, चाहे कच्ची कॉलोनी हो, चाहे जो इस तरह की जगह जहाँ पे लोग बस गए जगह पहाड़ों पे, पहाड़ी पे, तालाब किनारे, नाले किनारे उनकी ज़िंदगी हो, उन सभी में हमें अपना अक्स दिखाई देता है, अपने समाज के लोगों का दर्द दिखाई देता है। तो इसीलिए बहुजन समाज पार्टी आगे
तो न्यायिक तौर पर अब बसपा कैसे लड़ाई लड़ेगी उनके लिए?
आपको पता है कि माननीय आकाश जी, आदरणीय आकाश जी हमारे राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर जो हैं, उन्होंने लगातार दिल्ली को अपने अपने खेमे में ले लिया है। लगातार आप लास्ट मीटिंग में भी आपने देखा था, संवाद कर रहे हैं लोगों के साथ, लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं और अपील कर रहे हैं कि अगर बाबा साहब अम्बेडकर को आप लोग मानते हो, बाबा देश के संविधान को मानते हो, देश के आरक्षण को बचाना चाहते हो और बाबा साहब अम्बेडकर के सपने को पूरा करके देश में हुक्मरान बनना चाहते हो, दिल्ली में खासकर, तो हर एक घर से एक नौजवान को देना आपको जरूरी है। आप सभी को, हम सभी देश जिम्मेदारी है कि अगर हम चाहते हैं इस देश में देश आज़ादी मिले, गुलामी मिले, गुलामी से आज़ादी मिले दलितों और पिछड़ों और आदिवासियों को, तो हर घर में एक अम्बेडकरवादी बच्चा पैदा करके बहुजन समाज पार्टी समर्पित करो। और उसी के तहत माननीय आकाश सर ने कहा कि हम इस दिल्ली में लीगल टीम भी बनाएंगे। लीगल टीम का प्रपोजल उनको पूरी तरह उन्होंने आइडेंटिफाइड कर लिया है। नेक्स्ट हमारा इस तरह की जो घटनाएं होती हैं तो हमारे जो हमारी लीगल टीम है, जो अधिवक्ता टीम है पूरे देश में, दिल्ली में, वो उनकी मदद करेगी लीगली, फ्री, कोई उससे चार्ज नहीं लेगी समाज के तौर पर, बहुजन समाज पार्टी के तौर पर एक लीगल टीम बनेगी।
तो बसपा, बसपा के जो तमाम लीगल टीम होगी वो उनकी न्यायिक लड़ाई लड़ने का काम करेगी। तो तमाम जो लोग सक्षम नहीं है न्यायपालिका में अपने अधिकार हक अधिकारों के लिए, तो वो जो टीम है वो कहीं ना कहीं बसपा के तरफ से उन तमाम लोगों की मदद करने की कोशिश करेगी।
बिल्कुल, क्योंकि हमारे लोग ही सबसे ज़्यादा न्यायिक प्रक्रिया में फंसाए जाते हैं। हमारे लोग ही न्याय की व्यवस्था या विधि की व्यवस्था, कानून व्यवस्था नहीं जानते हैं। हमारे लोग ही बिना पैसे के अभाव में, बिना पैसे के अभाव में ज़िंदगी भर जेलों में ठूसे जाते हैं निर्दोष लोग। हमारे लोग वही सबसे ज़्यादा शोषण अत्याचार करके उन्हीं को मारा पीटा जाता है, उन्हीं के ऊपर उल्टा केस लगा दिया जाता है। ना उनके पास वकील होता है, ना कोई कानून का जानकार होता है, तो कैसे उनको न्याय मिलेगा? तो बहुजन समाज पार्टी का कोशिश है कि हमारे जो समाज के जो वकील हैं उन सभी से भाई आप कमाओ धमाओ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो गरीब समाज समाज जो हमारे परिवार के समाज के लोग हैं या जो हमारे गांव गली से आए हुए लोग हैं, जो झुग्गी में लोग रहते हैं, उनको सही से कंसल्ट अगर मिल जाए कानून का फ्री में और उनको सही से रास्ता मिल जाए, न्याय मिल जाए, तो हिम्मत बढ़ जाती है। तो हिम्मत देने का काम बहुजन समाज पार्टी लीगली तौर पे करेगी दिल्ली में और कर चुकी है और बिगुल बज चुका है। माननीय आकाश आनंद सर पूरी दिल्ली को पूरी मैपिंग कर चुके हैं और आने वाले 2025 चुनाव जो है उसमें भी बहुजन समाज पार्टी का एक बड़ी भूमिका उनकी देखने को मिलेगी। तो हम लोगों ने तो कमर कस ली उनका, उनके मार्गदर्शन में। माननीय बहन जी ने भी कहा है कि समाज की जो भी समस्याएं कहीं घटित होती हैं आप लोग जाओ, तुरंत जाओ। हमें जैसे ही पता चला कि ऐसे ऐसे घटना घटित हुई है रंगपुरी पहाड़ी पर, हमारे लोग घर ढाए जा रहे हैं, मकान ढाए जा रहे हैं दिल्ली में, मेहरौली में, हम तुरंत उस घटना पे गए और लोगों को आश्वासन दिया कि आपके घर टूटने नहीं देंगे। जब तक अपनी आखिरी सांस तक रहेगी बहुजन समाज पार्टी आपके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ी है। और माननीय आकाश जी, माननीय माननीय हमारे नेता आदरणीय बहन जी, सभी लोग आपके शुभचिंतक हैं, सभी लोग आपके हितों की रक्षा करने के लिए हम सभी को बल दे रहे हैं। तो दिल्ली में जो भी घटनाएं घटित होंगी, कैसी भी घटना घटित हो, हम हमेशा जाके बहुजन समाज के साथ खड़े हुए हैं, देश के गरीब कमजोर के साथ दिल्ली में लोगों के साथ खड़े हुए हैं और लोगों को जगाने का प्रयास कर रहे हैं, बताने का प्रयास कर रहे हैं कि भाई गरीबों की कौन सी पार्टी है, बहुजन समाज पार्टी। आप तमाम बहन जी की ट्वीट देखते हैं, आर्टिकल्स देखते हो, बहन जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखते हो, बहन जी की शब्दावली देखते हो, भाषण देखते हो, हर जगह बहन जी का दर्द जो समाज के प्रति होता है। तो बहुजन समाज पार्टी का एक एक कार्यकर्ता माननीय बहन जी के और अपने समाज के दर्द के प्रति ईमानदार है। तो इसलिए दिल्ली में भी आपको जो हमारे लोगों को घर तोड़े जाए उनको बचाने का हम लोग काम करेंगे। और बहुजन समाज पार्टी की अगर दिल्ली में ताकत बनती है तो निसंदेह ही जो काम उत्तर प्रदेश में माननीय बहन जी ने किया, माननीय बहन जी के मार्गदर्शन में दिल्ली के लोग भी अपनी सरकार बना लेते हैं, तो दिल्ली में भी वैसी जहाँ झोपड़ा होगा वहाँ पर उनको दो कमरे का फ्लैट निःशुल्क दिया जाएगा। जो लोग हमारे गरीब कमजोर लोग रहते हैं, जिनकी जीवन नर्क से भी बदतर कर दिया केजरीवाल सरकार ने, बीजेपी सरकार ने। तो मेरा कहने का मतलब है दिल्ली में अभी बरसात सीजन है, आप एक बार जाके कवर करके तो आओ जहाँ झुग्गियों में लोग रहते हैं।
मतलब कूड़े के ढेर पे लोग रहते हैं, जहाँ सुअर या कुत्ता या अन्य जानवर नहीं रह सकता है, वहाँ इंसान रहता है इस देश का दलित और इस यहाँ का गरीब और यहाँ का आदिवासी लोग। और दिल्ली जैसे देश की राजधानी में 40 से 50 लाख लोग दिल्ली के झुग्गियों में रहते हैं। लगभग लगभग ढाई से तीन लाख लोग फुटपाथ पर सोते दिखते हैं दिल्ली देश की राजधानी में। तो ये देश का तरक्की नहीं है। देश की राजधानी में जब ये हाल है तो देश के बाकी कोनों में अब क्या हो, हाल होगा, देश के गरीबों का अब हम लोग आकलन कर सकते हैं। तो मेरा आप टीवी आपके चैनल के माध्यम से ये आग्रह अनुरोध है कि जिनके घर तोड़े जा रहे हैं दिल्ली सरकार में या बीजेपी सरकार में, तो कानून से भी मेरी आग्रह है कि आपके माध्यम से कि उन लोगों को घर बचाए जाएं, पहले उनको सही से रहने की जगह पक्की दी जाए, स्थायी तौर पर रखा जाए, उनके फ्लैट या जो भी तरह की सुविधा है वो दी जाए, उसके बाद उनको वहाँ से हटाया जाए, तो उनसे पहले व्यवस्था उनकी की जाए। ये बहुजन समाज पार्टी से हमेशा मांग रही है, चाहे कहीं भी इस तरह कोई वातावरण आता है तो बहुजन समाज पार्टी मार्ग की अपील सरकार से करती है। अगर सरकार नहीं मानती है तो हम सरकार के खिलाफ भी छाती खोलकर छाती ठोंक कर खड़े हो जाते हैं कि हम इन समाज का हित नहीं होने देंगे। तो दिल्ली में भी हम लोग इसी तरह का प्रयास कर रहे हैं और दिल्ली में भी समाज का आईना बनकर, समाज की ताकत बनकर समाज को हिम्मत देने का काम करेंगे।
तो देश में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के तमाम प्रदेशों में सरकार है, लेकिन खास तौर पर अगर दिल्ली की बात करेंगे तो यहाँ पर अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी की सरकार है। लेकिन वास्तविकता जिस तरीके से आपने सुना, यहाँ पर आम आदमी पार्टी की नहीं तो कुछ खास लोगों को ही कहीं ना कहीं फायदा पहुंचाने का काम इस आम आदमी पार्टी के सरकार के जरिए किया जा रहा है, ये पूरी तरीके से प्रतीत होता है। इस पूरी की पूरी चर्चा के दौरान जो बहुजन समाज पार्टी ने एक्शन मोड के चलते लगातार तमाम झुग्गी झोपड़ियों में और ख़ास तौर पर दिल्ली के उन इलाकों में जाकर उनकी समस्याओं को समझकर अपनी समस्याओं के साथ जोड़ने की कोशिश की है, इसका आ, किस तरीके से आप संज्ञान लेते हैं, आपके नज़रिए से आप कैसे देखते हैं, प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और बसपा जिस तरीके से अब दिल्ली प्रदेश में काम कर रही है, इसको लेकर आप क्या सोच रहे हैं, उसे भी लिखकर हमें जरूर साझा करें। मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।